tgt pgt practice set के आज के अंक में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन एपीमार्फोसिस की दशा नहीं है? देखिए, इसके पहले के सभी क्वेश्चन पिछले video में हो चुके हैं। आज 53 नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो इसमें कौन सा आंसर सही होगा? निम्नलिखित में से कौन एपीमार्फोसिस की दशा नहीं है? तो
तो इसका आंसर सही होगा ए, कोशिकाओं के छोटे गुच्छों द्वारा शुक्राणुओं का निर्माण।
आपको बता दें कि एपीमार्फोसिस क्या होती है। तो एपीमार्फोसिस एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी घाव अथवा घायल भाग की कोशिकाएं वृद्धि करती हैं और वृद्धि करके शरीर का जो भाग खोया हुआ है वो अंग पुनः निर्माण कर देती हैं, यानी खोए हुए भाग को पुनः बना देती हैं। जैसे छिपकली में पूंछ का पुनर्जनन होता है, ऐसे ही जो तारामीन थी, जो स्टारफिश थी, उसमें भुजाओं का पुनर्जनन होता था। ऐसे ही जो सैलामेंडर है उसमें पाद या लिम्ब का प्रतिस्थापन होता है। तो ये हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, स्तनियों में बार बॉडी प्रदर्शित करती है। जो स्तनधारी होते हैं इसमें बार बॉडी क्या प्रदर्शित करती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर सही होगा बी, स्त्री की कायिक कोशिकाओं में दो एक्स गुणसूत्रों में से एक गुणसूत्र। आपको बता दें, यदि कोई व्यक्ति उसमें सामान्य की अपेक्षा एक एक्स गुणसूत्र अधिक हो तो एक एक्स गुणसूत्र सक्रिय रहता है, जबकि दूसरा एक्स गुणसूत्र निष्क्रिय हो जाता है और संघनित होकर के बार बॉडी का निर्माण करता है, बार बॉडी का। तो इसमें आंसर बी वाला सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिडर्स कैनाल उपस्थित होती है। बिडर्स कैनाल किसमें उपस्थित होती है? सोचिए और बताइए। तो आंसर सही होगा इसमें से बी, नर मेढक में बिडर्स कैनाल उपस्थित होती है। नर मेढक में आपको बता दें कि जो बिडर्स कैनाल है ये नर मेढक में तो उपस्थित होती ही है, साथ में शुक्राणुओं को मार्ग प्रदान करने का भी कार्य करती है, मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शशक की जाइगोमैटिक आर्च का निर्माण होता है। जो शशक में जाइगोमैटिक आर्च होती है उसका निर्माण होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, सोचिए और बताइए।
तो आंसर सही होगा इसमें से सी, मैक्सिला, स्क्वेमोसल एवं जुगल अस्थियों के द्वारा। अब आपके मन में प्रश्न होगा जुगल क्या है? तो जुगल एक सकरी तथा लहरदार अस्थि होती है, सकरी और लहरदार हड्डी होती है, और यह स्क्वेमोसल तथा मैक्सिला अस्थि के साथ जाइगोमैटिक प्रवर्धों को परस्पर जोड़कर जाइगोमैटिक आर्च का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डार्विन की फिंचेंज है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? सोचिए और बताइए। डार्विन की फिंचेंज हैं गैलापागोस द्वीप पर उपस्थित पक्षियों का एक प्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काइटिन कवकीय कोशिका भित्ति का एक संघटक है, इसके जल अपघटन द्वारा प्राप्त होता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? काइटिन कवकीय कोशिका भित्ति का एक संघटक है, इसके जल अपघटन द्वारा प्राप्त होता है। तो इसका आंसर सही होगा B, N acetyl glucosamine. Next question है, निम्नलिखित में से कौन मृत होती हैं किंतु फिर भी दक्षतापूर्वक कार्य करती हैं? कौन मृत हैं लेकिन फिर भी दक्षतापूर्वक कार्य करती हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, चालनी नलिकाएं या सीप ट्यूब्स। आपको बता दें जो चालनी नलिकाएं हैं ये सेलुलोज की पतली भित्ति वाली होती हैं, सेलुलोज की पतली भित्ति वाली, और ये परिपक्व अवस्था में केंद्रक रहित होती हैं, यानी केंद्रक नहीं होता है इनमें, और ये फ्लोएम का संवाहक होती हैं, कंडक्टिंग एलिमेंट्स होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलीय अनुकूलन युक्त पादप ऊतक है। जलीय अनुकूलन युक्त पादप ऊतक का नाम बताना है। आंसर सही होगा इसमें से सी, वायुतक। आपको बता दें कि मृदूतक जो है ये समव्यासी कोशिकाओं का बना होता है, और समव्यासी कोशिकाएं तो होती हैं, उसकी भित्तियां भी पतली होती हैं, यानी समव्यासी कोशिकीय पतली भित्ति वाला होता है और इसके बीच में अंतराकोशिकीय स्थान नहीं पाए जाते हैं। और मृदुतक का कार्य पूछा जाए तो मृदुतक का कार्य होता है भोजन को इकट्ठा करना, उसका संचय करना। लेकिन जो जलीय पौधे होते हैं, जो जल में पाए जाते हैं, तो उन पौधों में जो मृदुतक होता है उसमें कुछ वायु अवकाश उत्पन्न हो जाते हैं, एयर स्पेसेस उत्पन्न हो जाते हैं और इस प्रकार के मृदुतक को वायु तक कहा जाता है या एरेनकाइमा कहा जाता है। और ये जलीय पौधों को प्लवन में सहायता करता है, प्लवन यानी तैरने में हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का ऊर्जा का सिक्का कहलाता है। छोटे classes का क्वेश्चन आया है, लगभग सभी लोग तुरंत बता लेंगे कि कोशिका का ऊर्जा का सिक्का क्या कहलाता है। यदि आप लोगों ने अभी तक video को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इसका आंसर होगा डी ए टी पी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और ये कोशिका का ऊर्जा का सिक्का कहलाता है। ए टी पी प्रचुर ऊर्जा वाला यौगिक होता है जिसमें ऊर्जा टर्मिनल फास्फेट बंधों के रूप में उपस्थित होती है, टर्मिनल फास्फेट बॉन्ड्स के रूप में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवहनी अपुष्पी पादप हैं। संवहनी अपुष्पी पादप बताना है तो इनका आंसर सही होगा बी टेरिडोफाइट्स। आपको बता दें कि टेरिडोफाइट्स को संवहनी अपुष्पी पादप भी कहा जाता है, वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहा जाता है और इनमें संवहन ऊतक पाया जाता है, इसीलिए संवहनी अपुष्पी पादप कहते हैं। और संवहन ऊतक होते क्या हैं? तो जाइलम और फ्लोएम संवहन ऊतक होते हैं, किंतु इनमें पुष्प नहीं उत्पन्न होते हैं। संवहनी ऊतक तो पाया जाता है लेकिन पुष्प नहीं बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होने वाले प्लाज्मिड्स होते हैं। सोचिए और बताइए, आनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होने वाले प्लाज्मिड्स का नाम बताना है, कौन से होते हैं? तो इसमें आंसर सही होगा पहला बाह्य गुणसूत्रीय डीएनए। आपको बता दें जो प्लाज्मिड हैं ये जीवाणु कोशिका में पाए जाने वाले बाह्य गुणसूत्रीय डीएनए अणु होते हैं। जो जीवाणु की कोशिका होती है उस कोशिका में पाए जाते हैं और क्या होते हैं तो बाह्य गुणसूत्रीय डीएनए अणु होते हैं। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटेरियल होता है प्लाज्मिड। और प्लाज्मिड का प्रयोग आनुवांशिक अभियांत्रिकी या जेनेटिक इंजीनियरिंग में वाहक की भांति किया जाता है, वेक्टर की भांति किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि चारण द्वारा घासों को लाभ प्राप्त होता है तो यह उदाहरण होगा।
सोचिए और बताइए, चारण के द्वारा घासों को लाभ प्राप्त होता है तो यह उदाहरण क्या होगा? सहभोजता, परभक्षण, सहोपकारिता, एमेंसलिज्म। तो आंसर सही होगा इसमें से सी, सहोपकारिता होगा। आपको बता दें ये सहोपकारिता, सहभोजता पर जितने भी ऑप्शन हैं सब पर वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिका में कोशिका पंजर निर्मित होता है। पादप कोशिका में कोशिका पंजर किसके द्वारा निर्मित होता है कहा गया है, जो प्लांट सेल होती हैं। यदि आप लोग प्लांट सेल के बारे में जानना चाहते हैं तो सचित्र वर्णन मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिलहाल इसमें आंसर सही होगा डी, उपरोक्त सभी, यानी सूक्ष्म नलिकाओं के द्वारा, सूक्ष्म तंतुओं के द्वारा और मध्यस्थ तंतुओं के द्वारा कोशिका पंजर बनता है या निर्मित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंध्रों के खुलने एवं बंद होने के क्रिया में जब के प्लस आयनों का आगम होता है तो निम्नलिखित में से किसका निर्गम होता है? किसका निर्गम होगा? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, एच प्लस का निर्गम होता है। आपको बता दें कि रंध्रों के खुलने तथा बंद होने की क्रिया के लिए के प्लस पंप की परिकल्पना लेविट ने सन 1947 में प्रस्तुत की थी। लेविट ने सन 1947 में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समसूत्री विभाजन की किस अवस्था में गुणसूत्र मध्य रेखा पर व्यवस्थित हो जाते हैं? सोचिए और बताइए। समसूत्री विभाजन की ऐसी कौन सी अवस्था है जिसमें गुणसूत्र मध्य रेखा पर व्यवस्थित हो जाते हैं? तो इसका आंसर सही होगा बी, मध्या अवस्था, यानी समसूत्री विभाजन की मध्या अवस्था के दौरान गुणसूत्र संघनित एवं संकुचित होकर अत्यंत स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विकुंडलित डीएनए के सूत्र प्रति समानांतर होते हैं, यानी एंटी पैरेलल होते हैं, किसके कारण होते हैं? सोचिए और बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो ऑप्शन सही होगा इसमें से पहला फास्फोडाइस्टर बंधों के कारण। और आपको बता दें कि डीएनए न्यूक्लियोटाइड अणुओं का द्विसूत्री बहुलक होता है, न्यूक्लियोटाइडों का बहुलक होता है, और डीएनए के द्विकुंडलन में दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड विपरीत दिशाओं में, यानी जो दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होती हैं ये विपरीत दिशाओं में होती हैं, एक दूसरे के एंटी पैरेलल होती हैं और प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला या चेन में फास्फेट समूह फास्फोडाइस्टर बंधों द्वारा एक शर्करा तीन कार्बन अणु को तथा दूसरी शर्करा पांच कार्बन अणु से जोड़ता है। यानी फास्फोडाइस्टर बंध किसके बीच होता है? तो तीन कार्बन से पांच कार्बन के बीच में होता है और किसमें? तो न्यूक्लियो, दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलाशयों में सुपोषण का कारण है। जो जलाशय होते हैं उसमें सुपोषण का कारण क्या है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, जलाशयों में कार्बनिक पदार्थों का मिश्रण, ये है सुपोषण का कारण। अगर आपके मन में प्रश्न हो कि सुपोषण क्या है, तो जलाशयों में जो पोषक होते हैं, जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, उन कार्बनिक पदार्थों की मात्रा में अत्यधिक वृद्धि जब होती है तो उसे ही सुपोषण कहा जाता है। जो जलाशय में पोषक पदार्थ पाए जाते हैं, कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं, उनकी मात्रा में अत्यधिक वृद्धि का होना ही सुपोषण कहलाता है। और इसके फलस्वरूप जलाशयों में कार्बनिक निक्षेपण तथा घुलित ऑक्सीजन की कमी जैसी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। और जब ऑक्सीजन की कमी होगी तो जो जलीय जीव होते हैं उनकी मृत्यु भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट्स में बीजाणुद्भिद प्रावस्था प्रदर्शित होती है। ब्रायोफाइट्स में बीजाणुद्भिद प्रवस्था प्रदर्शित होती है। सोचिए और बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, बीजाणु मातृ कोशिका के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्तियों का कार्य करने वाले चपटे हरे अंग के रूपांतरित तने को क्या कहा जाता है? क्या कहेंगे? वर्णाभ, पर्णावृंत, शल्क और पर्णाभ पर्व। आंसर सही होगा इसमें से बी, पर्णाभ वृंत कहेंगे। और आपको बताते चलें कि पत्तियों का कार्य करने वाले चपटे हरे रंग के रूपांतरित तने को पर्णाभ वृंत तो कहते ही हैं, और साथ ही साथ इन पादपों में प्रकाश संश्लेषण इन्हीं संरचनाओं में होता है, यानी पर्णाभ वृंत में होता है, उदाहरण के लिए ओपेंसिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्परिवर्तन के संबंध में कैंसर कोशिकाओं के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, एक ऑप्शन इसमें से सही है। सोचिए और बताइए कौन सा ऑप्शन सही है।
तो इसमें आंसर सही होगा सी, उत्परिवर्तन टीलोमरेज के उत्पादन को संदमित करता है। जो टीलोमरेज है इसके उत्पादन को संदमित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित लवक में प्रोटॉन की अधिकतम संख्या कहाँ पाई जाती है? जो हरित लवक होता है इसमें प्रोटॉन की अधिकतम संख्या कहाँ पाई जाती है? तो आंसर सही होगा पहला, थैलेक्वाइड की अवकाशिका में पाई जाती है। अवकाशिका में आपको बता दें कि हरित लवक में प्रोटॉन की अधिकतम संख्या थैलेक्वाइड की अवकाशिका में और प्रकाश संश्लेषण के प्रकाशीय अवस्था की सभी क्रियाएं हरित लवक में स्थित थैलेक्वाइड में ही पूर्ण होती हैं। यानी प्रकाशीय अवस्था या प्रकाशीय क्रिया की सभी क्रियाएं हरित लवक के थैलेक्वाइड्स में पूर्ण होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऊतक अपनी स्थिति से सही सही मैच करता है? ऐसा कौन सा ऊतक है जो अपनी स्थिति से सही सही मैच करता है? सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर सही होगा डी, चिकनी पेशी आंत भित्ति, ये सही सही मैच करता है। आशा है आप सभी लोगों को आज के सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हों तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और अगले अंक की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद।